जिन्दगी में सक्सेस को पाने के लिए बहुत से फेलिर से गुजरना पड़ता है बहुत सी रिजेक्शन का सामना करना पड़ता है तब जाके इनसान उस मुकाम पे पहुंचता है जिस मुकाम के सपने वो अक्सर देखा करता था कुछ ऐसा ही हुआ जोविन नौट याल के साथ आज से ठीक 10 साल पहले सन 2011 में जोविन नौट याल X-Factor नामक शोव में एक ओडिशन देनी के लिए पहुंचे थे लेकिन शायद वो उनका दिन नहीं था वो बहुत ज़्यादा नर्वस थे जिस कारण वो उस लेवल का परफॉर्म में नहीं कर पाए जिस लेवल की उनसे उमीद थी और इसी बज़ा से सौनो निगम ने उन्हें रिजेक्ट कर दी लेकिन उन्होंने रिजेक्शन को पॉजिटिवली लिया और अपने आवाज पर काम किया रियाज किया, पहनत की और तब जाकर वो उस मुकाम पर पहुँच गए है जहां पर आज उन्हें किसी इंट्रोडक्शन की जरूरत नहीं यह आवाज का जादू सर्व चड़कर बॉलना है आप भी जोबिन की आवाज को उतना ही पसंद करते हैं जितना कि हम कमेंट सेक्शन पर जरूर लगिएगा और ऐसी ही वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और शेयर करें